कि वेरी इंपॉर्टेंट टास्क भीफोर एप्री वन अफ उस इस तो लर्न अबौट सोशेल मीडिया मार्केटिंग सोशेल मीडिया मार्केटिंग हम सब के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि भले ही आप इंडियूडियली अपना काम कर रहे हैं या कंपनी में काम कर रहे हैं या नौकरी कर रहे हैं या वालिंटियर की रूप में काम कर रहे हैं जब आपको अपने आइडियास को लोगों तक पहुंचाना है तो सोशेल मीडिया मार्केटिंग आपको इसमें बहुत हैल्प कर देता है आप अपने आइडियास को कम्यूनिकेट कर सकते हैं लोग मैं लिंक्डिन का पेज खोलता हूँ आपके सामने लिंक्डिन.com अब यह आपके सामने हैं लिंक्डिन यह मेरे सामने यह मेरे लिंक्डिन का पेज है यह शोभित युनिवस्टी का डिग्री डिस्ट्रिबूशन का information शेयर किया है उन्होंने यह देखे इस तरह से लोग creative advertisement बना करके भी शेयर करते हैं तो लिंक्डिन पे आप अपनी information शेयर करते हैं लोगों के साथ में अब यह संदीप संचिती जी ने अपना एक message शेयर किया है किस प्रकार से हमें प्रभावी message बनाने हैं करते हैं अब्र संचिती जीए प्रवस्ट अपनावार्वाणी निवस्टी तरह कोड़ गुजराथ यह लिंक्डिन पे आप छोटे चोटे अब्टिस्मेंट शेयर कर सकते हैं इनफर्मेशन शेयर कर सकते हैं और इस प्रकार लोगों तक अपनी बात पहुंचाने के लिए इस्सेमाल कर सकते हैं मैं भी अपनी बात को पहुंचाने की कौशिश करूंगा इसी लिंक्डिन प्लेटफॉर्म के द्वारा तो यह लिंक्डिन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके उपर हमें लोगों के साथ में आडियो विजबल मिट्रियल शेयर करना है अभी हाँ पर मैंने एक लाइं का मैसेज डाला है लिंक्डिन पर केरियर गाइडेंस इस माई हाबी और आई आल्वेज लव तो गाइड और स्टूदेंस इन शेपिंग दियर करियर एड हैश्टेग हैश्टेग वह डालें जिसके कोई व्यक्ति मुझे सर्व करें और मैं मिल जाऊंगी हैश्टेग डालते वक्त हमें ध्यान रखने हैं इस तरह के हैश्टेग डालने हैं यह हैश्टेग डाल दी है कुछ हैश्टेग लिंक्डिन अपनी तरह से सजिस्ट कर देता है जिसी एक टीचर हैल्प आलेज हायर एड्यूकेशन स्कॉलर्शेप टीचर तो यह कुछ हैश्टेग लिंक्डिन अपनी तरह से कर देता है अब मैं इसको शेयर कर दूंगा एनीवन प्लस ट्विटर तो मेरा मैसेश ट्विटर पर भी चला जाएगा एक फोटो भी मैं अपने अड्ड कर सकता हूं इसमें फोटो वीडियो अगर मेरे पास कोई हो तो मैं फोटो और वीडियो को भी इसमें अड्ड कर सकता हूं और अब में इसमें पोस्ट का बटन दबाऊंगा तो यह मैसेज अने को लोंगों तक पहुँ जाएगा तो इसी प्रकार लिंक्डिन का इस्तेमाल करना है इसी प्रकार ट्विटर का इस्तेमाल करना है है, सोशल मीडिया के अन्य टूल्स का जैसे फेस्बुक वगरा का इस्तीम हम को करना है । अपनी बात को कम्यूनिकेट करने के लिए कम्यूनिकेशन के यह नए साधन है और हम सबको इनका कि इस्तिमाल सीखना है हमें इनका सित्माल अधिक सदिक करना भी है, इनका इस्तिमाल सीखना भी है, इनके दुश्पर्णामों से बचना है, और इनके जो फाइदे हैं, वो फाइदे हमको लेने हैं। सोचल मीडिया के उपर छोटे-छोटे विग्यापन, छोटे-छोटे messages बहुत प्रभावकरी होते हैं। आप छोटे-छोटे messages के द्वारा बहुत बड़ी बात कह सकते हो, बहुत बड़ी audience से connect करते हो। छोटे-छोटे वीडियो से आप अपनी बात को हजारों लाखों लोगों तक पहुंचा सकते हो। कई छोटे वीडियो इतने प्रभावशाली होते हैं कि बहुत छोटे-छोटे वीडियो उनको लोग तुरंत एक दुसरे तक पास्वान करते रहते हैं। और बिल्कुल छोटे-छोटे वीडियो हैं वो पूरी दुनिया में फैल जाते हैं। तो मैं आप से यही अन्रोद कर रहा हूं। यह कला आप भी सीखिए। और अधिक से अधिक लोगों तक कम्यूनिकेट करने के लिए अपने विचारों को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने के लिए। इस प्रकार से सोशल मीडिया का इस्तेमाल करें। जितने भी सोशल मीडिया प्रेटपॉर्म में सब का इस्तेमाल करें। बहुत साफधानी से इस्तेमाल करें ताकि आप इनके दोरा अपनी बात को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकते। और उसके बाद आप अनालाइज भी करिए कितने लोगों ने आपके मैसेज को देखा, कितने लोगों ने उसके पूर रियक्ट किया, कौन रियक्ट कर रहे हैं, कितने लोगों ने उसको आगे शेयर किया, कौन कौन शेयर कर रहे हैं, ऐसे लोगों को अपने नेटवर्क में कन मिल सके इस तरह के लोगों को जोड़िए अपने नेटवर्क में जिससे आपके लिए कम्मिनिकेशन इफेक्टिव हो सकी है